हेलो दोस्तों वेलकम बाक टू दी अनदा वीडियो दोस्तों यहाँ पर आप लोग इमिज देख रहे हूंगे तो अगर आप भी कुछ इस तरह के वाइरल इमिज जेनरेट करना चाहते हों जो कि आज कल सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वाइरल है और ट्रेंडिंग में है चाहे आप बोई हो या अगल आप बहुत ही इसलिली इस तरह की इमिज जेनरेट कर सकते हैं और वो भी अपने नाम के साथ तो इस वीडियो में दोस्तों आपको तरीका बताऊंगा कि आपको प्रॉम्ट को कैसे लिखने हैं और इस तरह की इमिज जेनरेट करनी हैं वो भी sagte कुल फ्री में तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को करते है ॥ा तो इसके लिए दोस्तों आपको ख्रोम में आ जाना है और आपको यहां सर्च में लिखना है विंग immortal और आपने सर्च कर लेना है तो सर्च कर लेने के बाद दोस्तों आपको इस website की उपर click करना है तो click कर देने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह का interface देखना को मिल जाता है तो दोस्तों आपको यहाँ उपर prompt लिखना है आपको जिस तरह की भी images चाहिए आपने यहाँ पर लिखना है तो यहाँ पर आप लोगोंने कुछ सेकंड वेट करना है वेट करने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो कुछ भी लिखा हुआ था सेम उस तरीके से आपकी image generate हो चुकी है तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही बढ़िया और realistic image यहाँ पर generate हो चुकी है तो दोस्तों आप भी इस तरह की image generate कर सकते हों वो भी अपने name के साथ यहाँ पर दोस्तों देख सकते हों कि name भी इसमें add हो चुका है तो दोस्तों अगर आप इस image को डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको यहाँ थरी dot पर क्लिक करना है और फिर download पर click करना है, यहाँ पर आपकी image download हो जाएगी, download होने के बाद दोस्तों आप लोगों ने back आ जाना है, back आ जाने के बाद दोस्तों अगर आपको इन में से कोई भी image पसंद नहीं आती है, तो आपको again यहाँ create पर click करना है, तो यहाँ पर कुछ और image generate हो जाएंगे, उसके बा आप कुछ एड करना चाहते हो। हो उसके बाद यहाँ नीचे create button है simply आपने इसके ऊपर click करना है गैन आप logo ने यहाँ पर wait करना है तो finally दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जो कुछ भी prompt में changes किया हुआ था सेम उस तरीके से आपकी image generate हो चुकी है तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही बड़िया और realistic image यहाँ पर generate हो चुकी है तो दोस्तों आप भी इस तरह की image generate कर सकते हो वो भी अपने name के साथ यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कि name भी इसमें add हो चुका है तो तो आप लोग भी easily इस तरह की image generate कर सकते हों सिर्फ आपको prompt सही से लिखना है तो दोस्तों इस prompt को मैं description में add करूंगा बहां से आप लोग copy भी कर सकते हों या screenshot भी ले सकते हों तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छ